जो हम पढ़ने जा रहे हैं पार्ट टेन क्लास सिक्स का झांसी की रानी के laghu uttariye question answer. ये पार्ट टू है, पार्ट वन में बना चुकी हूँ, जिन्होंने नहीं देखा पहले वो देख लीजिए और मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन है इसका, काली घटा गिरने से क्या आशा है? कहते हैं ना काली घटा गिर गई थी, तो इस पंक्ति में जो काली घटा लिखी है इसमें रानी लक्ष्मीबाई के पति बाल गंगाधर राव की मृत्यु की ओर संकेत दिया जा रहा है कि राजा की मृत्यु हो गई। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर एक के बाद एक विपदा आने लगी, उसके जीवन में दुख का अंधकार छा गया। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों का ये नियम था, जो राजा बिना संतान के मर जाएगा उसके राज्य पर वो अपना झंडा फहरा देंगे। तो एक तो राजा मरे, ऊपर से अंग्रेजों ने बिना लड़ाई के, बिना कुछ कहे झांसी पर अपना झंडा फहराने आ गए। क्वेश्चन नंबर टू है, लक्ष्मीबाई को बचपन में कौन कौन से खेल प्रिय थे? तो उत्तर है, लक्ष्मीबाई को बचपन में बर्छी, कृपाण, कटारी चलाने का बहुत ही शौक था। जब शौक ऐसा है तो खेल भी ऐसे ही होंगे। तो उसे नकली युद्ध करना, व्यू की रचना करना, शिकार खेलना, सेना का, सेना को घेरना, दुर्ग यानी किले को तोड़ना, ये उसको बचपन से ही बहुत पसंद थे। ये नहीं पता था कि उसका ये शौक उसकी जवानी में कितना उसके काम आने वाला है, उसका इतिहास में कितना बड़ा नाम होने वाला है। तो कहते हैं ना, जो शौक हो बचपन में अच्छे शौक पालो, क्योंकि फ्यूचर में क्या होने वाला है हमें कुछ नहीं पता। तो रानी ने भी ये सीखा हुआ था, तो बाद में अंग्रेजों का सामना करने में उसके ये शौक बहुत ही काम आए। क्वेश्चन नंबर तीन है, डलहौजी क्यों प्रसन्न था, क्यों खुश हो गया? जाहिर है राजा बाल गंगाधर राव की मृत्यु होने पर झांसी पर अपने आप ही अंग्रेजों का अधिकार हो जाएगा, ये सोचकर डलहौजी खुश हो गया, प्रसन्न था कि मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ा और राज्य भी मिल गया। क्वेश्चन नंबर फोर है, कविता की दूसरी पंक्ति में जो कहा है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, भारत को बूढ़ा कहकर उसमें नई जवानी आने की बात कही है सुभद्रा कुमारी चौहान ने। क्यों कही है ये बात? उत्तर है, सुभद्रा कुमारी चौहान जो कि लेखिका है इस कविता की, उसने भारत को बूढ़ा कहकर उसमें नई जवानी आने की बात इसलिए कही है क्योंकि कई वर्षों से गुलाम होने के कारण भारत किसी बूढ़े व्यक्ति की तरह शिथिल, कमजोर जर्जर हो चुका था। लंबे समय से अंग्रेज़ों की गुलामी में हर तरह से वो कमज़ोर होता ही चला जा रहा था। लेकिन सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भारत में एक नई जवानी ला दी, एक नई आशा जागी, उत्साह आया, नया संचार हुआ, संघर्ष करने की शक्ति आई। भारतवासी भी स्वतंत्रता पाने के लिए प्रयास करने लगे। तभी उन्हें कहा, बूढ़े भारत में फिर से आई नई जवानी थी, फिर से कुछ नया करने की सोच आई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, झांसी की रानी कहानी में कौन कौन से पुरुषों के नाम आए हैं? कौन कौन से पुरुषों के नाम आए हैं? अनेक पुरुषों के नाम आए हैं, जैसे नाना साहब, जिनका पूरा नाम दू दू पंत डलहौजी दुन पंत डलहौजी, पेशवा बाजीराव, तात्या टोपे, अजीमुल्ला, अहमद शाह, मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, लेफ्टर वॉकर, शिवाजी, ग्वालियर के महाराज सिंधिया, जनरल स्मिथ, यूरोच, ऐसे बहुत से लोगों के नाम आए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कविता में किस दौर की बात कही है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री में भी बन सकता है। तो कविता में अठारह सौ सत्तावन की बात कही है, तो बताइए उस समय का माहौल कैसा था? पहला प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था अठारह सौ सत्तावन, जब अंग्रेजों के विरुद्ध एक महिला ने आवाज उठा दी थी कि ये कुछ भी हो जाए देश को आज़ाद करना है। उसने देश को नहीं राज्य को कहा, वो राज्य की चुनौती देश की बन गई। स्वतंत्रता संग्राम में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उस समय माहौल के बारे में पता चलता है कि देश गुलाम था, लोगों के दिलों में देश प्रेम की ज्वाला भड़क रही थी, वे आज़ादी पाना चाहते थे, ललायित थे वो इसके लिए। Question number seven, Subhadra Kumari Chauhan Lakshmibai को मर्दानी क्यों कहती है? क्यों कहती है मर्दानी? तो उत्तर है, झांसी की रानी जो लक्ष्मीबाई थी उसमें मर्दों की तरह साहस था, हिम्मत थी, ताकत थी, युद्ध कौशल था, घुड़सवारी करना जानती थी, तलवारबाजी, ये सभी जो मर्दों में यानी आदमियों में गुण होते हैं, औरतों में नहीं होते। औरतों को कहते हैं बड़ी नाजुक होती हैं, ये नहीं कर सकती, लेकिन रानी लक्ष्मीबाई में ये सारे गुण थे। तो रानी लक्ष्मीबाई वीर सेनापतियों की तरह अंग्रेजों से युद्ध किया, झांसी की रक्षा करती रही, इसलिए कवित्री ने उन्हें ही मर्दानी कह डाला। उन्होंने ये नहीं कहा ये महिला है, उन्होंने कहा ये मर्दानी है।
खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। आपने ये बात सुनी होगी और कहना भी चाहिए, ऐसी महिलाएँ देश में रोज रोज पैदा नहीं होती। क्वेश्चन नंबर एट है, अंग्रेज़ों ने भारत के किन किन क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया? तो अंग्रेज़ों ने भारत के कई हिस्सों जैसे दिल्ली, लखनऊ, बिहार, नागपुर, तंजोर, सतारा, कर्नाटक, सिंध, पंजाब, ब्रह्मपुर, मद्रास आदि पर अपना राज्य कर लिया। अब इसके दीर्घ Question Answer है, झांसी की रानी के जीवन से हमें क्या प्रेरणा मिलती है? हम क्यों पढ़े इनकी कविता? क्यों सुनाते हैं हमारे पेरेंट्स हमें इनकी कहानियाँ? क्यों बुंदेल के लोग घर घर में जाकर लोकगीत के माध्यम से इनकी कहानियाँ गाते हैं? क्योंकि उनकी कहानियों में कुछ जीवन में देने वाली प्रेरणाएँ छुपी हैं। क्या प्रेरणा है वो? झांसी की रानी के जीवन से हमें अनेक प्रेरणा मिलती है कि हमें देश के लिए प्राण न्यौछावर करने की प्रेरणा मिलती है। कुछ भी हो जाए, देश के लिए अपने प्राण न्यौछावर के लिए सदा तैयार रहो। वीर, विपत्तियों से ना घबराओ, साहसी बनो। जीवन से स्वतंत्र एवं मजबूत रहने हेतु प्रयत्नशील रहो। देश को स्वतंत्र करना है, देश को मजबूत रखना है, इसके लिए आप हमेशा प्रति प्रयत्नशील रहो। ये नहीं कि एक बार हो गया बैठ गए, नहीं नहीं नहीं, देश को तो रोज ही हमारी ज़रूरत है। रोज ही कोई ना कोई हम पे हमला करता रहता है, तो हमेशा तैयार रहो। क्वेश्चन नंबर टू है, अंग्रेजों के विरुद्ध रानी ने अपनी वीरता का परिचय कैसे दिया? कैसे बताया कि मैं भी वीर हूँ? तो अंग्रेजों के विरुद्ध रानी ने अपनी वीरता का परिचय निम्न तरीके से दिया। लक्ष्मीबाई ने पति गंगाधर राव की मृत्यु के बाद सेना की तैयारी शुरू कर लेफ्टिनेंट मॉकर को युद्ध में हराया। लक्ष्मीबाई ने डटकर अंग्रेजों का मुकाबला किया। उन्होंने अंग्रेजों के कई किलों पर अधिकार कर लिया। घोड़ा उनका गिर गया था, वो मर चुका था, स्वर्गवास हो गया, फिर भी वो हिम्मत नहीं हारी, अंग्रेजों का मुकाबला करती रही। रानी युद्ध करते करते वीर गति को प्राप्त हो गई। तो ये सारी हमें सीख मिलती है, इससे पता लगता है कि वो अंग्रेजों का डटकर मुकाबला कर सकती थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।